हेलो फ्रेंड्स, आज बनाने वाले हैं हम हेल्दी chocolate की रेसिपी जिसमें मैंने यूज़ किया है थोड़े से ये maska chaska के बिस्किट। ये बिल्कुल ऑप्शनल है। साथ ही मैंने यहाँ पे लिया हुआ है भुना हुआ मूंगफली और भुना हुआ चना। यस, ये दो चीज़ों से सिर्फ आप बना सकते हैं, बट बिस्किट मुझे एक नया ट्रायल लेना था इसलिए मैंने यहाँ पे बिस्किट यूज़ किया है। बिस्किट आप बिल्कुल चाहें तो स्किप कर सकते हैं। तो आपको यहाँ लेना है आधा कप भुना हुआ मूंगफली और आधा कप भुना हुआ चना। चना आप मार्केट से मूंगफली भी लेकर के आ सकते हैं। इन दोनों तीनों ही दोनों ही चीज़ों को आपको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है, बिल्कुल फाइन पाउडर रेडी कर लेना है। इतना मत पीसिएगा कि मूंगफली का तेल निकलने लगे। तो बस आपको इसको अच्छे से देखिए पाउडर फॉर्म में रेडी कर लेना है। और उसके बाद स्वीटनेस के लिए हमें इसमें डालना है डाबर का हनी। आप कोई भी हनी यूज़ कर सकते हैं, आप जिस भी हनी में कंफर्टेबल हैं वो शहद या वो हनी आप इसमें डालें। ये हम इसी के साथ बाइंड करने वाले हैं। हनी हमें यहाँ इतना यूज़ करना है जिससे ये पूरा डो फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए, बट हम ये एक बार में नहीं करेंगे, थोड़ा थोड़ा करके हम डालेंगे। तो टोटल मुझे यहाँ पर इसे बाइंड करने के लिए four to five table spoon जो शहद है वो यूज़ हुआ था। मेरे पास छत्ते का निकाला हुआ भी शहद रहता है जो मैं हमेशा लेकर के आती हूँ। मेरे पापा जी हमेशा इसको ख़रीद कर रखते थे, तो मेरे पास अभी भी वो बहुत सारा रखा है, बट मेरे पास ये डाबर है नहीं था जिसे मुझे ख़त्म भी करना था, तो मैंने सोचा वही डाल दिया जाए। अब यहाँ पर मैंने डाला है दो table spoon milk powder. Milk powder इसे और भी अच्छा टेस्ट प्रोवाइड करने वाला है, इसलिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। बट अगर आप milk powder और बिस्किट को स्किप करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। सारी ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर आपको थोड़ा सा हनी डालना है और इसके बाद हनी की नीड नहीं है, ये एक डो फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। बहुत अच्छे से ये बाइंड हो जाएगा सिर्फ हनी के साथ। तो बहुत ही परफेक्ट टेस्ट की और High Protein वाली chocolate हमारी जो प्रिपेयर होने वाली है। वैसे भी आज का जो ज़माना है, आज का जो ट्रेंड है, वो हर कोई प्रोटीन और फाइबर से भरी हुई चीज़ें खाना चाहता है, हेल्दी चीज़ें खाना चाहता है। तो क्यों ना मैंने सोचा कि chocolate के साथ भी मैं आपको हेल्दी चीज़ें सर्व करूँ। तो ये होप आप सबको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी, आ, पसंद आएगी साथ ही, आ, क्योंकि ये रेसिपी बहुत ही डिफरेंट है, बहुत ही इजीली बनने वाली रेसिपी है और ये आप Rakhi में भी प्रिपेयर कर सकते हैं अपने भाइयों के लिए, अपने सिस्टर्स के लिए, जिसके लिए आप चाहें इसे बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने यूनिरैप का एक ये बेकिंग पेपर लिया है। बेकिंग पेपर थोड़ा मैंने यहाँ पे बड़ा लिया है क्योंकि इस chocolate को हम एक शेप देना है। आप चाहें तो हाथ से भी ये काम कर सकते हैं, मोल्ड में भी डाल के काम कर सकते हैं, बट मैंने इसे थोड़ा सा डिफरेंट वे में लिया था। इसे हमें बेलन से सॉफ्ट बेलना है, बट उससे पहले आपको इसका टेक्सचर दिखा दूँ। देखिए इजीली ये बाइंड हो गया है। तो बस इतना आपको इसमें हनी यूज़ करना है कि ये इजीली डो फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए।
थोड़ा अच्छे से रोल करके आपको इसे बटर पेपर के साथ बेलन की सहायता से थोड़ा पतला, जितना थिकनेस आप अपनी chocolate में देना चाहते हैं उतना थिक आपको इसे बेल लेना है। मैंने काफ़ी पतला लिया था और छोटे छोटे स्क्वायर्स बाइट्स बनाए थे इसके। ये देखिए, साइड से इसके जो एजेस निकले हुए हैं उसे बिल्कुल शार्प आपको फिनिश दे देनी है, अच्छे से सेट कर लेना है। बहुत इजी वे में भी आप ये काम कर सकते हैं। मैंने सिर्फ बेलन की सहायता से ये काम किया था। अलग अलग मोल्ड में भी डालकर आप ये काम कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं सिर्फ 100 ग्राम मैंने डार्क chocolate कंपाउंड लिया है। मैंने यहाँ पर डार्क chocolate यूज़ किया है। आप चाहें तो मिल्क chocolate या वाइट chocolate भी यूज़ कर सकते हैं। डार्क chocolate मैंने यूज़ किया है क्योंकि इससे इसका जो टेस्ट है वो और भी ज़्यादा बढ़कर आता है। और डार्क chocolate ऐसे भी जो थोड़ा सा है हेल्थ कॉन्शियस हैं वो खाते हैं। नाइफ़ की हेल्प से आपको इसे अपने अकॉर्डिंग साइज़ में कट कर लेना है। मैंने छोटे छोटे स्क्वायर्स में कट किया था। आप रेक्टेंगल कट्स कर सकते हैं, राउंड शेप बना सकते हैं, आप इसके बॉल्स भी बना सकते हैं चाहें तो। ज़रूरी नहीं कि आप इस शेप में ही चॉकलेट्स बनाएं। साइड के जो बड़े छोटे एजेस हैं उन्हें मैंने फिर से रीशेप कर दिया था और जो परफेक्टली शेप में कट हुआ था उसे मैंने एज इट इज़ छोड़ दिया था। ये देखिए, बिना ऑयल, बिना घी, बिना बटर के, बिना शुगर के बहुत ही परफेक्टली हमारी जो बाइट्स हैं वो रेडी हो गई हैं। आप इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, बट मैंने इसे chocolate के फॉर्म में कन्वर्ट किया था, इसलिए मैंने डार्क chocolate मेल्ट करके रखा है। तो ये देखिए, डार्क chocolate मैंने मेल्ट कर लिया है। अच्छे से स्पून की हेल्प से उसे मिक्स कर लें ताकि उसमें कोई लम्प्स ना हो। अब वन वन बाइट्स लेना है और आपको इसे chocolate में डिप करना है और बटर पेपर में या फिर किसी भी ट्रांसफरेबल पेपर या पॉलीथिन में आपको इसे अच्छे से जो एक्स्ट्रा चॉकलेट्स हैं उसे निकाल करके रखते चले जाना है। वन बाय वन ये सारे चॉकलेट्स को आपको इसमें डिप करके रेडी कर लेना है। जब सारे चॉकलेट्स आपके रेडी हो जाएं तो मैंने देखिए यहाँ मैंगो का फ्लेवर chocolate लिया था। आप बिना किसी फ्लेवर वाली chocolate के साथ भी ऊपर से गार्निशिंग कर सकते हैं। बिना गार्निशिंग भी आप इस chocolate को ऐसे ही सर्व कर सकते हैं। लुक वाइज ये बहुत प्रिटी लगता है। मैंने येलो कलर का ये जो मेरा chocolate है फ्लेवर वो बचा हुआ था मैंगो का, इसलिए मैंने ये यूज़ किया। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी डेकोरेशन कर सकते हैं। साइड के एजेस को थोड़ा सा नाइफ से कट कर दें। इस chocolate को आपको 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में सेट करने के लिए रखना होगा। उसके बाद निकाल करके देखिए मैंने इस तरीके से शार्पनेस इसको दे दी है और मैं एक पीस जो है आपको कट करके दिखा रही हूँ। इसके अंदर का जो टेक्सचर है वो आप देखेंगे बहुत ही परफेक्ट और बहुत ही सुंदर कलर आया था हमारे इस chocolate का। खाने में नो डाउट बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था, फाइबर से भरा हुआ। पसंद आए तो लाइक करें।